हेलो फ्रेंड्स, मैं अमरजीत आप सभी को हमारे चैनल a smart help पर स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि किसी भी कस्टमर का आप Net banking फिनो का कैसे activate कीजिएगा उसके बारे में। यहाँ पर इस वीडियो के माध्यम से कस्टमर भी खुद से अपना Net banking activate कर सकते हैं, या अगर आप मर्चेंट हैं और आप उनको Net banking activate करना चाहेंगे तो भी आप इस वीडियो के माध्यम से Net banking activate कर सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स, चलते हैं मोबाइल स्क्रीन पर और देखते हैं Fino Payment Bank का Net banking activation करने का process. अकाउंट ओपन होने के बाद फ्रेंड्स, आप किसी भी कस्टमर का Net banking कैसे activate कीजिएगा या वो खुद से कैसे कर सकते हैं वो इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ। तो उसके लिए फ्रेंड्स उनको प्ले स्टोर में आना होगा और प्ले स्टोर में आने के बाद Fino Bpay के नाम से एक एप्लीकेशन होता है, उसे आपको इंस्टॉल कर कर और ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद कुछ इस प्रकार से इंटरफेस नज़र आएगा, तो इसे आप ऐसे स्क्रॉल करके और यहाँ से एरो पर क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर देखिए लॉगिन आ रहा है, रजिस्टर्ड आ रहा है, तो यहाँ पर आपको लॉगिन पर क्लिक कर देना है। लॉगिन पर क्लिक करने के बाद कस्टमर का ऊपर में मोबाइल नंबर डालना है और मोबाइल नंबर डालने के बाद कंटिन्यू पर आपको क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद कस्टमर के मोबाइल नंबर पर ओटीपी जाएगा, उससे यहाँ पर वेरीफाई करवा लेना है। जैसे ही वेरीफाई होगा फ्रेंड्स, सारा डिटेल ये ऑटोमेटिकली ले लेगा, उनका ईमेल आईडी, नाम, सारा चीज़ यहाँ पर ये ऑटोमेटिकली फिल कर लेगा। उसके बाद आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना है। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए आपका यहाँ पर सिक्योरिटी क्वेश्चन पूछ रहा है, तो यहाँ से आपको पूछ रहा है कि आपका फेवरेट कलर कौन सा है, तो यहाँ से आपको फेवरेट कलर सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ से आपको जो भी सिलेक्ट करना होगा वो सिलेक्ट कर कर और कंटिन्यू पर आपको क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद यहाँ से आपसे पूछ रहा है कि आपका फेवरेट इमेज इसमें से कौन सा है, तो इसमें से जो भी आपको फेवरेट इमेज है वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो मैं यहाँ से इंडिया गेट सेलेक्ट कर लेता हूँ और कंटिन्यू पर क्लिक कर देते हैं। तो यहाँ पर आपका जो भी आपने क्वेश्चन सेलेक्ट किया होगा यहाँ पर आपको दिखा देगा। अब उसके बाद क्लिक टू गेट स्टार्टेड पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्रिएट एम पिन मांग रहा है, तो यहाँ पर आपको जिस पिन से लॉगिन करना है तो फोर डिजिट का आपको एम पिन यहाँ पर रख लेना है। तो मैं यहाँ पर फोर डिजिट का एम पिन डाल लेता हूँ। फोर डिजिट का पिन डालने के बाद आपको रजिस्टर पर क्लिक कर देना है। रजिस्टर पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए registration सक्सेसफुल हो गया है। अब प्रोसेस टू लॉगिन पर क्लिक कर देना है। प्रोसेस टू लॉगिन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपसे पूछ रहा है कि आपका जो इंटरफेस होगा एप्लीकेशन का वो हिंदी में होगा या इंग्लिश में होगा। अगर आप हिंदी में चाहते हैं तो हिंदी पर मार्क कीजिएगा, इंग्लिश में चाहते हैं तो इंग्लिश पर मार्क कीजिएगा और कंटिन्यू पर क्लिक कर दीजिएगा। अब यहाँ से आपसे एम पिन मांग रहा है, तो जो आपने एम पिन फोर डिजिट का रखा था वो यहाँ पर डाल दीजिएगा। एम पिन डालते के साथ ही ये प्रोसेस होगा और आपका ये Net banking का एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा। और यहाँ पर देखिए सारा डिटेल्स आपको यहाँ पर नज़र आ जाएगा। ऊपर में अकाउंट नंबर, नाम, जो भी अकाउंट में अमाउंट है वो दिख जाएगा और कार्ड का यहाँ पर लास्ट का फोर डिजिट आपको दिख जाएगा, तो आप सही से यहाँ पर मिला लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर देखिए सेंड मनी का ऑप्शन मिल जाता है, यूपीआई का ऑप्शन मिल जाता है, मोबाइल रिचार्ज, स्कूल का फीस पे करने के लिए, पोस्टपेड इलेक्ट्रिसिटी बिल पे, यहाँ पर करंट अकाउंट के लिए अप्लाई आप रिक्वेस्ट लगा सकते हैं कंपनी के पास यहाँ से। और नीचे यहाँ पर फास्टैग बेनिफिशियरी प्रोफाइल का सेटिंग आप कर सकते हैं, सर्विस के लिए रिक्वेस्ट लगा सकते हैं और योर कार्ड यहाँ पर आपको डिटेल्स दिखा रहा है। और उसके नीचे friends my account, offer, favourites और स्टेटमेंट, यहाँ से आप स्टेटमेंट वगैरह देख सकते हैं कि आपके अकाउंट का स्टेटमेंट क्या है, कितना पैसा इनिशियल फंडिंग हुआ है या कितना विड्रा हुआ है। ऊपर में देख सकते हैं डेबिट का अलग चेक कर सकते हैं, क्रेडिट का अलग। माई पासबुक पर क्लिक करके आप अपना पासबुक डिटेल्स भी डाउनलोड या प्रिंट कर सकते हैं। इस वीडियो में हमने जाना फ्रेंड्स कि आप Fino Payment Bank में Net banking kaise activate कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और ऐसे ही वीडियो का अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूंगा उसका नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। जय हिंद।